दोस्तों नमस्कार, Trading Hunnar चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज 25 अक्टूबर 2019 का NSE cash market का हीरो है GICRE यानी general insurance corporation of India. ये एक इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है और ये एक PSU company है। ये आज का हीरो है। दोस्तों, हम प्रत्येक दिन NSE 500 cash market का विश्लेषण करते हैं और हमारे विश्लेषण में कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिनके आधार पर हम प्रतिदिन एक हीरो को सिलेक्ट करते हैं, यानी वो शेयर जिसने कि सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया होता है। तो आइए देखते हैं कि GICRE यानी कि general insurance corporation of India आज हीरो किस तरह से बना और उसका कंपटीशन किन शेयर्स के साथ में था, इसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है आज। आइए ये सब देखते हैं हम अपने इस वीडियो में। दोस्तों, इसके पहले हम वीडियो शुरू करें, आप प्लीज हमारे डिस्क्लेमर को जरूर पढ़िए जो कि हमारी वेबसाइट www.tradinghunnar.com पर भी उपलब्ध है। तो अब हम शुरू करते हैं हमारा विश्लेषण। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे विश्लेषण के जो पैरामीटर्स हैं वो 5 पैरामीटर्स हैं। सबसे पहले हम गेनर्स और लूजर्स का एनालिसिस करते हैं, उसके बाद में हम वॉल्यूम एनालिसिस करते हैं। तीसरा जो हमारा स्टेप होता है वो होता है रिकवरी फ्रॉम इंट्राडे लो का, यानी कि नीचे से कोई भी शेयर कितना ऊपर की ओर आया है, यानी कि उसमें कितना बाइंग इंटरेस्ट पार्टिसिपेंट्स का शो हो रहा है, कितना वो मजबूत हुआ है आज के इंट्राडे ट्रेड में। और उसके बाद में जो चौथा पैरामीटर होता है कि फॉल फ्रॉम इंट्राडे हाई, यानी कि वो शेयर आज के ऊपरी स्तर से नीचे कितना लुढ़का। तो इससे ये पता चलता है कि वो शेयर आज दिन में कितना कमजोर हुआ, पार्टिसिपेंट्स ने वहां पर कितनी सेलिंग की है और लोगों का इंटरेस्ट उसमें कितना कम हुआ है। इसके बाद में हम देखते हैं pivot point analysis. Pivot point analysis से हम ये पता करने की कोशिश करते हैं कि ये जो शेयर है या कोई भी शेयर वो एक बुल फेज में एंटर कर रहा है या एक बेयर फेज में एंटर कर रहा है। यदि कोई भी शेयर एक बेयर फेज में है और यदि उसने एक अच्छा परफॉर्मेंस किया गेनर्स और रिकवरी के आधार पर, तो वो एक बुल फेज में एंटर हो जाता है। यदि कोई शेयर ऑलरेडी एक बुल फेज में है तो वो यहाँ पर शो नहीं होगा। और इसी तरह से यदि कोई शेयर बुल फेज में है और यदि उसका परफॉर्मेंस खराब रहता है, आज नीचे की ओर गिरता है या उसमें इंट्राडे फॉल होता है, तो वो एक बेयर फेज में चला जाता है। तो हमारे ये 5 स्टेप्स हैं एनालिसिस करने के, और उसके बाद में इन पांचों स्टेप्स के आधार पर हम ये डिसाइड करते हैं कि हमारा आज का हीरो कौन सा है। ये आप हमारी स्क्रीन देख रहे हैं जो बहुत ही क्लियर है और ये एक फ्लो चार्ट बना हुआ है। तो हम शुरू करते हैं अपना पहला एनालिसिस जो कि है गेनर्स और लूजर्स का। दोस्तों, हम टॉप 10 गेनर्स को लेंगे और टॉप 10 लूजर्स को लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, थम्स अप यानी कि गेनर्स और थंब डाउन यानी कि लूजर। सबसे पहले बात करते हैं टॉप 10 गेनर्स की। यहाँ पर हम देखते हैं कि आज टॉप 10 गेनर्स वाले कौन से शेयर रहे हैं। GICRE 10.05, NIACL 9.98, PNB Housing 9.76, Star 8.30, Yes Bank 7.97, State Bank 7.26, Castrol India 6.57, Dish TV 5.41, Sudarshan Chemical 5.34 और XLRX 5.27% बढ़ के बंद हुए हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि एक कर्व्ड एरो भी यहां पर दिखाई दे रहा है जो कि GICRE, NIACL, Star, Yes Bank, Castrol India और डिश टीवी में है। ये वो शेयर्स हैं जो कि आज के टॉप 10 इंट्राडे रिकवरी वाले शेयर हैं, यानी कि ये वो शेयर हैं जो कि आज इंट्राडे ट्रेड में काफी मजबूत हुए हैं और अपने निचले स्तर से ऊपर की ओर गए हैं। साथ ही आप एक और साइन देख रहे होंगे वॉल्यूम का, जो कि आप PNB housing finance और सुदर्शन केमिकल में देख रहे हैं। ये वॉल्यूम प्लस का साइन है, यानी कि यहाँ पर आज वॉल्यूम बढ़ा है, यहाँ पर आज ट्रेडिंग बढ़ी है, पार्टिसिपेंट्स ने ज्यादा ट्रेड किया है। अब हम शुरू करते हैं हमारे ये जो तीन जो हमारे शेयर्स आज दिखाई दे रहे हैं, टॉप 3 इसमें जो दिखाई दे रहे हैं GICRE, NIACL और PNB housing. तो हम इनका एक बार डेली चार्ट देख लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं GICRE 10.05, NIACL ये भी एक इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है और ये New India Assurance Company Limited है, ये भी 9.98% बढ़ के बंद हुआ है। PNB housing ये भी एक PNB की सब्सिडरी कंपनी है, 9.76 एक हाउसिंग कंपनी है और ये भी एक PSU है। तो आज के जो तीनों टॉप परफॉर्मर हैं वो PSU sector से ही आते हैं। अब देखते हैं हम इनके चार्ट्स। दोस्तों सबसे पहले GICRE का चार्ट हम देख रहे हैं। यहाँ पर जो देखने वाली बात है कि ये एक ऑलरेडी एक अप ट्रेंड में है और इसने पिछले 15 तारीख को इसने एक अप ट्रेंड दिखाया था और इससे उसने एक ब्रेकआउट लिया था। उसके बाद में कुछ साइडवेज ट्रेडिंग होने के बाद में आज इसने फिर से एक अच्छी खासी बढ़त दर्ज की है। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ दिनों से इसके वॉल्यूम में काफी ज्यादा वृद्धि हुई है और आज भी एक अच्छा खासा वॉल्यूम ये शेयर ने लिया है अपनी ट्रेडिंग में। इसके बाद में हम देखते हैं NIACL, New India Assurance Company Limited. यहाँ पर भी आप देखेंगे ये हमारा हीरो भी रहा था शायद 18 तारीख का और 16 तारीख का ये हमारा हीरो रहा था NSE 500 cash market का, जैसा कि, और ये दोबारा से आज इस हीरो वाली रेस में शामिल हो रहा है। उसका रीजन आप क्लियरली देख सकते हैं कि कितनी अच्छी बढ़त यहाँ पर दिखाई दे रही है और वॉल्यूम भी आप देख रहे हैं कि अच्छा खासा इसमें वॉल्यूम बढ़ गया है। लेकिन यदि आप इन दोनों इंश्योरेंस सेक्टर की बात करें, जैसा कि मैंने आपको GICRE का दिखाया, GICRE का वॉल्यूम थोड़ा सा NIACL से ज्यादा है, NIACL में इतना ज्यादा वॉल्यूम नहीं रहा है। अब हम देखते हैं PNB housing finance की, तो यहां पर देखेंगे वॉल्यूम बहुत जबरदस्त रहा है, लेकिन जो इंट्राडे रिकवरी रही है उसमें थोड़ा सा ऊपरी लेवल पर इसमें सेलिंग आई है। उसका रीजन ये भी है कि इसका जो सुपर चार्ट है वो सुपर चार्ट एक सेलिंग यहां पर दिखाई दे रही है उसमें, तो यदि ये उसके ऊपर सस्टेन कर जाता है, यानी कि 531.05 के ऊपर यदि ये सस्टेन कर जाता तो इसका ऊपर का बुल फेज शुरू हो सकता था। तो ये एक अच्छे खासे रडार पर रखना चाहिए आपको यदि आप खरीद करके ट्रेडिंग करना चाहते हैं, क्योंकि एक अच्छा खासा वॉल्यूम दिया है। आज ये फेल हुआ है अपने सुपर ट्रेंड को तोड़ने के लिए, लेकिन यदि आगे मार्केट अच्छा रहा तो डेफिनेटली ये सुपर ट्रेंड को तोड़ देगा और ऊपर की ओर ये शेयर भागेगा। अब हम देखते हैं अपना वो एनालिसिस जो कि मैं प्रत्येक दिन करता हूं। दोस्तों ये वो है जिसमें मैं अपने सभी प्राइसेस को नॉर्मलाइज कर देता हूं और ये जो आप चार्ट्स देख रहे हैं, ये बार्स आप देख रहे हैं, ये इंट्राडे रिकवरी वाले बार्स हैं, यानी कि मैंने पिछले दिन की जो क्लोजिंग थी उसको मैंने 100 रुपीज बना दिया है। और जैसा कि आप 100 की एक लाइन देख रहे हैं, ब्लैक कलर की थिक लाइन आप देख रहे हैं, वो कल का क्लोजिंग है। और उसके आधार पर आप देख सकते हैं कि जो बार्स दिखाई दे रहे हैं, कैंडल बार्स दिखाई दे रहे हैं, उससे जो निचला हिस्सा है, क्योंकि ये सभी रिकवरी वाले शेयर्स हैं, सभी ब्लू टिक हैं, तो ये जो निचला हिस्सा है कैंडल का वो आज का ओपनिंग है और जो ऊपरी हिस्सा है वो आज का क्लोजिंग है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि NIACL जो कि तीसरा बार है और GICRE जो कि चौथा बार है, यहाँ पर एक अच्छी खासी रिकवरी आई है और ये शेयर 10% के करीब ऊपर बढ़ करके बंद हुए हैं। तो बहुत अच्छा चार्ट रहा है NIACL का और GICRE का रिकवरी वाला। हम अब देखते हैं एक क्लोजअप। इसके बाद में हम विश्लेषण करते हैं आज के टॉप 10 गिरने वाले शेयर्स का। जैसा कि आप देख रहे हैं, Sterlite Technology 14.10, Indigo 11.84, Decal 11.10, R Power 9.72, Infratel 8.65, SIS 7.83, PEL 7.59, India Bull Housing Finance 7.06, Parag Milk 6.61 और आइडिया 5.75% नीचे गिर के बंद हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर जो आप कर्व्ड एरो देख रहे हैं जो कि स्टरलाइट टेक्नोलॉजी, आप 9 ये कर्व आप देख रहे हैं, क्योंकि मार्केट आज शुरू में काफी ऊपर था, उसके बाद में ये नीचे गया, इसलिए ये इंट्राडे फॉल वाले शेयर्स हैं जो कि आज के टॉप 10 लूजर्स में शामिल हैं। तो आप देख रहे हैं केवल आइडिया को छोड़कर के ये सारे शेयर अपने ऊपरी स्तर से नीचे की ओर बंद हुए हैं और उनमें कितनी इंट्राडे फॉल आया है वो हम बाद में देखेंगे। लेकिन यहाँ पर आप एक चीज और देखिएगा कि आर पावर, जिसमें कि एक जबरदस्त वॉल्यूम रहा है और वो ऊपर से नीचे की ओर आया है। शेयर काफी कमजोर है, वैसे भी कमजोर चल रहा है और आज फिर एक अच्छे खासी वॉल्यूम के साथ में ये नीचे की ओर गया है। वहीं पर मैं आपकी ध्यान दिलाना चाहता हूं इंडिगो की ओर। जैसा कि इसका रिजल्ट आया था आज, उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया है जितना कि एक्सपेक्टेशन था मार्केट को, इस वजह से ये शेयर लगभग 12% नीचे गिर गया है। वहीं पर स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज भी आप देखिए काफी वीक हुआ है, आज लगभग 14% से भी नीचे बंद हुआ है। दोस्तों मैं आपको एक सलाह देना चाहता हूं, मैं अपने सभी व्यूवर्स को एक सलाह देना चाहता हूं कि यदि आप बाइंग करके ट्रेड करना चाहते हैं या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप हमेशा वो शेयर्स देखिएगा जो कि बढ़ने वाले शेयर्स हैं और कभी भी वो शेयर्स ना देखिएगा जो कि घटने वाले शेयर्स हैं। तो घटने वाले शेयर्स आप तभी देखिए, उनको इंपॉर्टेंस दीजिए। यदि आप एक शॉर्ट सेलिंग करना चाहते हैं या उन पर आप नजर रखिए कि वो कब तक गिरते हैं, कितना गिरते हैं, कब बॉटम बनाते हैं और उसके बाद में वो कब शुरू होता है उनका ऊपर जाना। क्योंकि कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं, अच्छी कंपनीज होती हैं, किसी वजह से न्यूज से या कुछ फंडामेंटल टेम्परेरी डिस्टरबेंस की वजह से वो नीचे आती हैं, लेकिन उसके बाद में वो दोबारा से ऊपर चलना शुरू कर देती हैं। लेकिन स्थिति कुछ भी हो, हमेशा हमको ये अवॉइड करना चाहिए कि हम गिरते हुए शेयर्स में कभी ट्रेडिंग ना करें बाइंग साइड से, या हम कभी भी इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश ना करें। तो ये आप शेयर्स नोट कर सकते हैं जो कि गिरने वाले शेयर्स हैं। अब हम बात करते हैं वो एनालिसिस, जैसा कि मैंने इंट्राडे रिकवरी वाले शेयर्स में किया था, इसी तरह से ये मैंने एनालिसिस किया इंट्राडे फॉल वाले शेयर्स में। ये वो 10 शेयर हैं, टॉप 10 इंट्राडे फॉल वाले शेयर्स हैं, जिसमें कि R power, Sterlite Technologies, SIS, Decol, IndiGo, Indiabulls Housing Finance, Infratel, PEL और पराग मिल्क। जैसा कि आपने पिछली स्क्रीन में देखा था, मैं आपको फिर से दिखाता हूं। आप देखिए स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज टॉप 10 गिरने वाले शेयर्स में शामिल है और यहां पर आप देखिएगा स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज ये टॉप 10 इंट्राडे फॉल वाले शेयर्स में शामिल है। ये 100 मतलब करीब करीब 3-4% नीचे खुला और उसके बाद में ये लगभग 18% नीचे तक गया। उसके बाद में इसमें कुछ 4-5% की रिकवरी आई और अंततः ये लगभग 14% की कमजोरी के साथ में बंद हुआ है। ये सारे शेयर वो हैं जो कि जिन्होंने आज इंट्राडे में कमजोरी शो की है।
अब हम ये देखिएगा, मैंने इसको हाईलाइट भी किया है, स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज को, ये काफी कमजोर हुआ है। इसका डिटेल एनालिसिस करने के बाद में मैं एक सेपरेट वीडियो डालूंगा कि इसमें क्या कर सकते हैं हम, शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं या इंतजार कर सकते हैं बाइंग की। इसके बाद में दोस्तों हमारा जो दूसरा एनालिसिस का पैरामीटर है वो है वॉल्यूम एनालिसिस। तो हम शुरू करते हैं अपना वॉल्यूम एनालिसिस। आज के वॉल्यूम एनालिसिस में जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पास दो साइन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, एक है वॉल्यूम प्लस और एक है वॉल्यूम माइनस या वॉल्यूम क्रॉस। यानी कि हम सबसे पहले वो देखेंगे जहां पर वॉल्यूम बढ़ रहे हैं और वो शेयर्स भी देखेंगे जहां पर कि वॉल्यूम कम हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं वॉल्यूम बढ़ने वाले शेयर्स वो कौन से शेयर्स हैं। पीएनसी इंफ्रा लगभग 32 गुना ट्रेडिंग ज्यादा हुई है, रिलायंस इंफ्रा 25 गुना ट्रेडिंग ज्यादा हुई है, एरिस 25 गुना, सुदर्शन केमिकल 23 गुना, एपीएल लिमिटेड लगभग 19.5 गुना, पीएनबी हाउसिंग लगभग 17 गुना, आर पावर लगभग 15 गुना, रिलायंस कैपिटल 14.5 गुना, कार्बोनियम लगभग 11.5 गुना, एमएचआरआईएल लगभग 10.5 गुना ट्रेडिंग यहां पर ज्यादा हुई है। वहीं पर आप देखेंगे सुदर्शन केमिकल और पीएनबी हाउसिंग, ये वो शेयर हैं जो कि आज के टॉप 10 बढ़ने वाले शेयर्स में भी शामिल हैं, यानी कि जबरदस्त वॉल्यूम साथ में बढ़ने वाले शेयर्स। वहीं पर आप देखेंगे आर पावर टॉप 10 गिरने वाले शेयर्स में शामिल है, थम्स डाउन दिखाई दे रहा है। तो हमने इसमें जो शेयर चूज किया है इसमें देखिए, आप देखिए GICRE और NIACL दोनों यहां पर अवेलेबल नहीं है। तो हमारा ये जो पैरामीटर है वॉल्यूम वाला पैरामीटर, वो पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने स्कोर किया है। तो पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस जो कि लगभग 16.5 गुना ट्रेडिंग ज्यादा हुई है और लगभग 9.75% के करीब इसकी शेयर प्राइस बढ़ी है, ये इस पैरामीटर को पास करता है। अब देखते हैं हमारे गिरने वाले शेयर्स। ये वो कुछ गिरने वाले शेयर्स हैं जहां पर की ट्रेडिंग लगभग आधे के करीब हो गई है। लगभग आप देख सकते हैं 86 से लगभग 99% के करीब इनमें कमी आई है, यानी कि कामकाज थोड़ा सा यहाँ पर सुस्त रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, हमारे किसी भी काम का ये डाटा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। तो हम देखते हैं अपना अगला एनालिसिस जो कि है हमारा रिकवरी फ्रॉम इंट्राडे लो, जो कि हमारे तीसरे नंबर का एनालिसिस है। ये देखिएगा इंट्राडे रिकवरी, यानी कि वो शेयर जो कि नीचे से ऊपर की ओर गए हैं आज, यानी वो शेयर जिन्होंने आज मजबूती दिखाई है, अपने निचले स्तर से ऊपर जाकर के बंद हुए हैं मार्केट में, चाहे कुछ भी हो। ये शो करता है कि शेयर कितने ज्यादा मजबूत रहे हैं और इन शेयर्स को हमको इन्वेस्टमेंट के लिए और ट्रेडिंग के लिए नजर में रखना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज के टॉप 10 इंट्राडे रिकवरी वाले शेयर्स की ओर। हमारी जो पहली लाइन है वो है प्राइस का इंक्रीज, दूसरी लाइन है वो रिकवरी का। तो यहाँ पर देखिए यस बैंक अपने इंट्राडे से लगभग 14% ऊपर की ओर बंद हुआ है। डिश टीवी 12.5%, आइडिया लगभग 12.5%, NIACL 12.25%, GICRE लगभग 12%, PEL लगभग 11.5%, Star 8.48%, Reliance Infra 8.44, Castrol India 7.69 और इंडिया बुल वेंचर लगभग 7.68% रिकवरी इन्होंने अपने निचले स्तर से दिखाई है। तो ये रहे हमारे इंट्राडे रिकवरी वाले शेयर्स। ये वो सारे शेयर्स हैं जो कि आज बहुत ज्यादा मजबूत हुए हैं। यहाँ पर आप देखिएगा पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस नहीं है। तो हमारा ये पैरामीटर NIACL और GICRE में था। यहाँ पर मैंने इन दोनों का एक एनालिसिस किया और मैंने इनका वॉल्यूम देखा। जैसा कि आपको मैंने वॉल्यूम वाली अभी स्क्रीन दिखाई थी, वॉल्यूम वाले में भी ये दोनों नहीं थे, लेकिन जब मैंने इन दोनों का वॉल्यूम का एनालिसिस किया तो मैंने पाया कि GICRE का वॉल्यूम काफी अच्छा रहा है NIACL की अपेक्षा। इसलिए मैंने इस पैरामीटर में, रिकवरी वाले पैरामीटर में, क्योंकि ये दोनों टाई चल रहे थे, इसलिए मैंने यहाँ पर GICRE को चुना है और GICRE ने इस पैरामीटर को पास किया है। तो अभी हमारा आगे का मुकाबला होगा GICRE और PNB housing finance का। देखते हैं, सबसे पहले हम देख लेते हैं GICRE का चार्ट। ये मैं आपको पहले भी चार्ट दिखा चुका हूं, लेकिन फिर से आप देख सकते हैं बहुत अच्छा मूवमेंट बन रहा है, एक बुल पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। अब हम देखते हैं आज के चौथे पैरामीटर को, फॉल फ्रॉम इंट्राडे हाई, यानी कि वो शेयर्स जो कि ऊपर से नीचे की ओर गिर के बंद हुए हैं, जिनमें कमजोरी आई है, जिनमें सेलिंग प्रेशर आया है, जिनमें वो शेयर्स हैं R Power, Sterlite Technology, SIS, PNB Housing, Dhikal, IndiGo, India Bull Housing Finance, Infratel, PL और पराग मिल। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि इंट्राडे रिकवरी में GICRE और NIACL था, लेकिन PNB housing नहीं था। उसके विपरीत PNB housing आज इंट्राडे गिरने वाले शेयर्स में शामिल है, यानी कि ये इसने एक नेगेटिव सिग्नेचर यहां पर, नेगेटिव साइन यहां पर दिया है। हालांकि ये टॉप 10 बढ़ने वाले शेयर्स में शामिल है, लेकिन इसमें ऊपरी स्तर से इसमें सेलिंग आई है, तो ये इस पैरामीटर को क्वालिफाई नहीं करता है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने डाउन एरो इसमें लगाया हुआ है और ग्राफ एरो भी मैंने इसमें डाउन लगाया हुआ है, जो कि ऊपर से नीचे गिरने का साइन है। अब हम देखते हैं आज का पिवट पॉइंट एनालिसिस। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि पिवट पॉइंट एनालिसिस से हम पता करते हैं कि कोई भी शेयर अपने बुल फेज में एंटर किया है या कि बेयर फेज में एंटर किया है। तो यहां पर आप देखिएगा NIACL ने बुल फेज में एंटर किया है, GICRE ने भी अपने बुल फेज में एंटर किया है, यस बैंक ने भी किया है, Infra, Reliance Infra, Castrol India, Sterlite, IB Ventures, Dish TV और एसबिन। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आज रिजल्ट आया, बहुत अच्छा रिजल्ट था, जिसकी वजह से ये लगभग 7.25% बढ़ के बंद हुआ है।
और GICRE जैसा कि मैं पहले भी बता रहा था, यहाँ पर आप देखेंगे इसका पिवट पॉइंट लगभग 2.81% नीचे हो गया है और इसकी प्राइस 10.05% ऊपर की ओर गई है। तो यहाँ पर मैंने GICRE को चुना है इस पैरामीटर को पास करने के लिए। यहीं आप देख सकते हैं टॉप 10 बढ़ने वाले शेयर्स में भी शामिल है NIACL, GICRE, Yes Bank, Castrol India, Star और डिश टीवी। ये शेयर्स वो शेयर हैं जिनमें कि आगे आप बढ़त की उम्मीद कर सकते हैं। कैस्ट्रॉल इंडिया लगातार दूसरे दिन आज बढ़ा है। NIACL पिछला हमारा हीरो रह चुका है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अच्छा रिजल्ट आया है। डिश टीवी काफी पिट चुका है। स्टार में साइडवेज ट्रेडिंग हो रही है। तो जो आप रडार पर ले सकते हैं वो ले सकते हैं NIACL, GICRE, Castrol India, Dish TV और स्टेट बैंक। ये वो शेयर हैं जो कि आगे ऊपर की चाल दिखा सकते हैं। अब देखते हैं हम वो शेयर जो कि आज पिवट पॉइंट के हिसाब से नीचे की ओर जिन्होंने एक रास्ता चुना है, यानी कि बेरिश फेज यहाँ पर आप दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पर आप देखेंगे आर पावर, इंडिगो, सिस, स्टरलाइट टेक्नोलॉजी, जिसका मैं पहले भी डिस्कशन कर चुका हूं कि ये 14% गिरा है, जबरदस्त इसमें तेजी के साथ में गिरा हुआ है, तो इसमें कमजोरी आई। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में भी कमजोरी आई, इंफ्राटेल भी गिरा है और पिछले दिन भी ये गिरा था। PNB housing finance, Parag mill, Dhikal और शिल्पा मेड, ये सारे शेयर्स हैं जो कि बेरिश फेज में एंटर कर गए हैं। वहीं पर मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आर पावर और PNB housing finance में एक अच्छी खासी वॉल्यूम देखा गया है, तो यहाँ पर वॉल्यूम के साथ में ये नीचे की ओर गया है PNB housing finance. हालांकि इसने अच्छी रिकवरी भी की थी और टॉप 10 बढ़ने वाले शेयर्स में भी शामिल है, लेकिन ऊपरी स्तर पर इसमें कमजोरी आई है और ये अपने एक रेजिस्टेंस को नहीं तोड़ पाया है, जो कि लगभग 251 के करीब इसका रेजिस्टेंस था और ये वहीं से वापस लौटा है और 237.55 पर बंद हुआ है। तो दोस्तों ये हमारा एनालिसिस था, हमारे पांचों पॉइंट्स थे पैरामीटर्स के। इनके आधार पर हम देखते हैं आज का अंतिम स्टेप कि हमारा आज का हीरो कौन सा शेयर रहा है। तो हमारा NSE cash market का आज का हीरो रहा है GICRE। क्यों रहा है मैं समराइज करना चाहता हूं, क्योंकि ये आज टॉप 10 गेनर्स वाले शेयर्स में शामिल है, ये टॉप 30 वॉल्यूम्स वाले शेयर्स में शामिल है और इसमें लगभग 321 गुना ट्रेडिंग ज्यादा हुई है, यानी कि 3 गुने से भी ज्यादा इसमें ट्रेडिंग हुई है। और वहीं पर ये टॉप 10 रिकवरी वाले शेयर्स में भी शामिल है। यहाँ पर लगभग 12% की इसने रिकवरी दी थी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप किस तरह का एनालिसिस चाहते हैं, आप किस तरह के सुझाव देना चाहते हैं। आपके सुझावों का मोस्ट welcome है। और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो रिलीज हो वो आप तक सही समय पर नोटिफिकेशन पहुंचाए। आपने जो समय इस वीडियो को देखने के लिए दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इंतजार कीजिए हमारे अगले वीडियो का।